Hello everyone, welcome to the channel of Let's Discover It. This is Arya and today we will discuss about The Midnight Visitor, which is a chapter of your class 10th NCERT English Literature book. तो आज इस चैप्टर की फाइनली हम समरी देख रहे हैं lined explanation detailed explanation video आपको जल्द ही मिल जाएगी। तो इस चैप्टर में हमारे पास चार कैरेक्टर हैं। पहला है ऑजिबल जो कि एक सीक्रेट एजेंट है। दूसरा है हमारा फॉलर जो कि एक राइटर है आई I mean mean, उसे रोमांटिक यहाँ तक कि उसे मतलब थोड़ा एडवेंचरस स्टोरी वगैरह लिखने में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट है। उसी के साथ साथ हमारा तीसरा कैरेक्टर है मैक्स जो कि एक सीक्रेट एजेंट है और चौथा है एक वेटर जो सिंपल वेटर है ओके तो ये स्टार्ट होती है कि जो एक्चुअली में हमारा फॉलर होता है वो ऑजिबल से मिलने जाता है क्योंकि वो एक्चुअली में राइटर होता है तो वो मिलना चाहता है, उनके बारे में जानना चाहता है ताकि वो कुछ लिख सके। लेकिन जब वो ऑजिबल से मिलता है तो वो थोड़ा सा मतलब हेजिटेट हो जाता है क्योंकि ऑजिबल की जो पर्सनालिटी थी वो एक्चुअली में सीक्रेट एजेंट से मिलती नहीं थी क्योंकि वो एक बहुत ही मतलब अनअट्रैक्टिव फैटी टाइप का पर्सन था, उसमें कोई ऐसी वैसी बात नहीं थी जिससे कोई देखकर ये बता सके कि नहीं it is a type of secret agent या फिर इसकी पर्सनालिटी एक सीक्रेट एजेंट जैसी है। फॉलर ने ये सोचा था कि मैं जब ऑजिबल से मिलूँगा तो उसके पास एक गन होगा, उसके लिए कोई लड़की उसका अपॉइंटमेंट लेके आएगी, वो ड्रग्स वाइन्स इन सारी चीज़ों से इंक्लूड करके ऑजिबल को कंपेयर कर रहा था क्योंकि this is a character related to a secret agent okay लेकिन ऐसा कुछ फॉलर को देखने के लिए नहीं मिलता है। वो जब मिलने जा रहे होते हैं तो वो बिल्डिंग के जहाँ वो रहता था एक्चुअली में, जहाँ पे डॉक्यूमेंटिक्स टॉप सीक्रेट जिसमें मिसाइल्स के बारे में सीक्रेट्स होते हैं, जो कि आने वाला था हमारे ऑजिबल के पास तो ये चीज़ फॉलर को भी पता होती है और ये दोनों अपने रूम में जा रहे होते हैं एक रास्ते से होते हुए, जो कि रास्ता बहुत ही ज़्यादा स्मेली और डर्टी होता है। उस रास्ते से ये लोग होकर जा रहे थे। जैसे ही वो अपने रूम में एंट्री करता है, वो बोलता है कि हाँ मुझे पता है कि तुम थोड़े हेजिटेट हो क्योंकि तुम्हें लग नहीं रहा कि मैं एक टॉप मतलब सीक्रेट एजेंट हूँ, क्योंकि तुमने मुझे कंपेयर किया होगा कि वाइन, ड्रग्स, अपॉइंटमेंट कोई लड़की लेकर आएगी, यहाँ तक कि थोड़ा अट्रैक्टिव पर्सनालिटी का। तब भी अभी जो हमारे राइटर हैं, यानी जो हमारा फाउलर है, वो शांत है। दोनों ही रूम में घुसते हैं और जैसे ही घुसते हैं वो लाइट्स ऑन करते हैं तो देखते हैं मैक्स जो कि दूसरा तीसरा कैरेक्टर है हमारा, वो गन पॉइंट करके खड़ा होता है हमारे ऑजिबल के पास और बोलता है कि वो जो डॉक्यूमेंट आज आने वाला है वो मुझे चाहिए ही चाहिए। वो मुझे चाहिए, कुछ यूँ कहता है। हमारा जो ऑजिबल है वो हेजिटेट नहीं होता, मतलब उसे पता था कि ऑजिबल यहाँ पे है नहीं, वो एक्चुअली फॉरेन में है, लेकिन वो एकाएक आ जाता है तो वो डर जाता है। फिर गन पॉइंटेड थी, ऐसे कोई पर्सनालिटी हमारे ऑजिबल में नहीं थी जो कि उसे डरा सके, लेकिन वो जो गन थी जिसके थ्रू वो गन पॉइंटेड किया हुआ था, तो ये कोई भी इस चीज़ से डर सकता है अगर आपके भी सामने कोई गन लेकर खड़ा हो जाए तो। तो इसके बाद हमारे जो ऑजिबल हैं वो कहते हैं कि अब मैं आज ज़रूर एकदम होटल के जो मैनेजर हैं उनसे कंप्लेन करूँगा कि हर बार मेरे रूम की बालकनी के थ्रू कोई ना कोई घुस जाता है। मैक्स बोलता है बालकनी, मैं तो तुम्हारे रूम में डोर के थ्रू आया हूँ, मेरे पास डुप्लीकेट चाबी थी, मैं उससे आया हूँ। तो बोलता है एक्चुअली मैं जिस बालकनी की मैं बात कर रहा हूँ, ऑजिबल बोलते हैं, वो दूसरे बिल्डिंग की है, उसके थ्रू बहुत सारे लोग बहुत बार मेरे रूम में घुसे हैं और तुम तीसरे या चौथे हो, ऐसा हमारे ऑजिबल कहते हैं। तभी हम डोर पे नॉक नॉक होता है, डोर पे जैसे ही नॉक होता है तो फिर नेक्स्ट बोलते हैं कि कौन है, तो बोलता है इट्स पुलिस, जिसे मैंने ही बोला था कि इतने टॉप डॉक्यूमेंट्स एक्चुअली मेरे पास मिलने के लिए आ रहे हैं तो अच्छा होगा कि आप बीच बीच में चेक कर लें। एक्चुअली में पीछे से नॉकिंग की आवाज़ आ रही थी डोर से, वो फिर से नॉकिंग बहुत तेज़ हो जाती है और तेज़ होने के साथ साथ ऑजिबल का नाम भी पुकारने लगती है, मिस्टर ऑजिबल, मिस्टर ऑजिबल। ये सारी चीज़ें बीतती है तो मैक्स बोलता है, ऑजिबल मैक्स से बोलते हैं कि अगर उन्होंने तुम्हें देख लिया तो वो फाइनली तुम्हें शूट कर देंगे, उन्हें कोई हेजिटेशन नहीं होगी या फिर कोई डाउट नहीं होगा, वो फाइनली तुम्हें शूट कर देंगे अगर उन्होंने तुम्हारे हाथ में ये गन देखा। मैक्स बोलता है कि तुम उन्हें वापस भेज दो ये कहकर कि सारी चीज़ें ठीक है, मैं तब तक बालकनी बालकनी में छुपा हुआ हूँ। तो बोलते हैं ओके ठीक है तुम छुप जाओ। फिर एक पैर को खिड़की के बाहर निकालते हुए वो गन को पॉइंटेड करते हुए वो उन, उसने सोचा कि बालकनी में मैं कूद जाता हूँ, और जैसे ही कूदता है एक चिल्लाने की साउंड आती है, ठीक है, चिल्लाने की साउंड आती है। इसके बाद हमारे जो ऑजिबल हैं वो गेट खोलते हैं तो वहाँ पे कोई पुलिस नहीं होती, वो एक वेटर होता है जिसके पास बॉटल वाइन का और उसके साथ टू ग्लासेस होते हैं। हमारे जो फाउलर हैं वो बहुत ही मतलब एक तरह से सोच में पड़ जाता है कि हाँ तो पुलिस थी ना। तो हमारे जो सीक्रेट एजेंट हैं यानी कि जो हमारे ऑजिबल हैं वो कहते हैं कि नहीं वो वेटर ही है जैसा मैं सोच रहा था, कोई पुलिस वगैरह नहीं है, मैं जानता था कि वेटर है, मैंने उसे ऐसे ही कहा ताकि वो उधर छुप जाए। तो अब फॉलर बोलता है कि वो सब तो ठीक है लेकिन वो आदमी आ नहीं रहा अब। तो हमारे ऑजिबल बोलते हैं कि अब वो कभी भी नहीं आएगा क्योंकि रूम के बाहर कोई बालकनी है ही नहीं, यानी वो डाउट में कूद गया और कूद कर डायरेक्टली वो मर गया।
और सही बात है, यहाँ पे बहुत ही बड़ा एक माइंड गेम हुआ है। आप ही सोच सकते हो कि इतनी बड़ी जो टॉप सीक्रेट्स की बुक है जिसमें इंडिया के मिसाइल्स के बारे में नॉलेज हो, ठीक है, वो अगर किसी और के गलत हाथ में चला जाए तो पूरे कंट्री को इस चीज़ से इफ़ेक्ट हो सकता था। इसलिए हमारे ऑजिबल ने इतनी बड़ी आइडिया चुनी। तो सबसे पहले तो moral of the story is that कि डोंट जज a book by its cover. कोई आदमी बाहर से एक्चुअली में कैसा लगता है ना, इस चीज़ को देखकर आप किसी पर्सन को जज नहीं कर सकते, क्योंकि उसके अंदर की आइडिया और टैलेंट कभी आपको दिखेंगे नहीं। वो तभी दिखेंगे जब आप जब आप उसके साथ ज़्यादा देर रहोगे, उसे समझने की कोशिश करोगे। जैसा कि फॉलर जब फर्स्ट टाइम ऑजिबल से अभी जस्ट मिला तो उसे लग नहीं रहा था कि वो एक सीक्रेट एजेंट है, पर ये जो आइडिया जो हमारे ऑजिबल ने मैक्स पे ट्राई किया, जिसके थ्रू उन्होंने टॉप सीक्रेट्स का जो डॉक्यूमेंट है उसे किसी गलत हाथ में जाने से बचा लिया। So this is okay for today. मिलते हैं अगले न्यू समरी में न्यू स्टोरी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।